वर्ल्ड देख रहे हैं और JAMIA WORLD का मैं हूँ इसका फाउंडर। एक तरह से इंसानियत रिपोर्टिंग करते करते इंसानियत का भी खिदमत करना ज़रूरी है। और जिस तरह से मैं हम लोगों ने बलथर पर एक तरह से रिपोर्टिंग कर रहे थे और ये जो एक औरत हैं अपनी छोटी बच्ची के लेकर, ये है बच्ची, उसको पढ़ाने के लिए एक मदरसा में भर्ती कराने के लिए लेके जा रहे थे। इनको कुछ था नाम पता एक तरह से समझ में क्लियर नहीं आ रहा था, तो मैंने इसको पूछा और अच्छी तरह से समझा। उसके बाद मालूम हुआ है कि, कि रिजवान रेयाजी मौलाना जो हैं कि बेतिया में तकवा टेक्निकल डिग्री कॉलेज है, प्लस में कुरान घर एकेडमी है। उसके बाद से जबदी परसौनी में एक मदरसा है बच्चियों लोगों का, तो वहाँ भर्ती होता है बच्चे लोगों का। तो एक तरह से मैं बलथर से इनको लेकर एक तरह से जब्दी और पहुँच पहुँचाने जा रहा हूँ, क्योंकि अभी हर हार थक कर में हम लोग चूर हैं। एक तरह से बाज़ार में जा रहे थे नाश्ता करने, जब तक ये सिचुएशन आ गया। तो अब मैं ये एक तरह से परसौनी लचका पुल के पास हूँ और इधर से ही पास होते हुए अब इनको जा, लेकर जा रहा हूँ जब्दी परसौनी। यकीनन हम यकीनन हमें बहुत ही सोचना है कि इंसानियत को एक तरह से बचाना भी है, खिदमत भी करना है और ख़ास तौर पर बच्चियों का भविष्य के बात हो तो और अच्छी तरह से हेल्प करना है। एजुकेशन, इल्म, तालीम बहुत ही कीमती होता है। तो मैं इस वक्त मोटरसाइकिल पर हूँ और ले जाकर मैं उनको जब्दी परसौनी जहाँ पर मदरसा है वहाँ पर पहुँचाऊँगा, फिर से इनको एक तरह से पहुँचा कर आऊँगा। पास इंसानियत है तो इंसानियत का एक तरह से धर्म ज़रूर निभाए। और मैं इस वक्त ही इस तरह से देखिए सत्याग्रह गर्ल्स हाई स्कूल है रिजवान रेयाजी का, और मैं बलथर रिपोर्टिंग कर रहा था। मैं घर जा रहा था अपना घर बलरामपुर की तरफ, और मुझे भूख भी लगा था, मर्यादा जाकर मैं नाश्ता वास्ता करता, लेकिन अचानक ये एक तरह से औरत मिली और इनकी ये बच्ची है, इनका यतीम है क्या? आपके हस्बैंड हैं?
हाँ तीन नहीं है।
नहीं है। देखिए देखिए ये कह रही हैं यतीम बच्चा है, ये बच्ची है, यही भर्ती के लिए आई है, मतलब भर्ती मतलब दाखिला लेने के लिए। सत्याग्रह गर्ल्स हाई स्कूल रिजवान रेयाजी का है। तो मैं एक तरह से थक के चूर था, लेकिन उसके बावजूद मैं कोशिश किया कि बच्चियों लोग का भविष्य, पढ़ाई बहुत ज़रूरी है। तो एक तरह से मैं सत्याग्रह गर्ल्स हाई स्कूल लगभग 20 किलोमीटर बलथर से भी ज़्यादा, लगभग 30 किलोमीटर मान सकते हैं, और लाकर मैं इनको अंदर भर्ती अब करा दिया हूँ। और ये कल ये जैसे कि इनको बेतिया जाना है, कल यहाँ से बस जाएगी तो डायरेक्टली ये बेतिया चले जाएंगे। तो एक तरह से बबी के दाखिला कराया आयल बड़ू,
हाँ दखला कला
तो मैंने अब बलथर उतर गलो
हाँ उतरल गइनी बल था।
ना समझ रहा कि कहाँ जाए बा,
ना ना समझ रहल।
तो अब इंशाल्लाह भर्ती हो जाता, पढ़ी बबी ना अब ठीक बा।
हाँ पढ़ी।
तो अब कोनो दिक्कत भी है आराम से चल बनू, चलो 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 भर्ती।
हाँ बिहान से चल जाम।
तो देखिए अब ये अंदर एक तरह से मैं लेके जा रहा हूँ और इनका दाखिला हो गया। और रिजवान रेयाजी खा खासा एक तरह से देखिए उनका ये एक तरह से इलाका है, और ये मैं इसलिए हेल्प किया और इंसानियत के नाते मदद करना के लिए ज़रूरी है, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि बच्चा अगर कोई पढ़ता है, लिखता है तो पढ़ाई लिखाई कितना ज़रूरी है। तो देखिए इनका रिजवान रेयाजी का है, ये कुरान घर अकेडमी की बेतिया में है। तो एक तरह से यतीम बच्चों के लिए काफ़ी फ्री में एजुकेशन देते हैं। तो ये बच्ची अब एक तरह से यहाँ अंदर अब जाएगी, दाखिला हो गया। तो जैसे देखिए बाउंड्री एक हद है और लड़की लोग अंदर अब रहती हैं। तो रिजवान रेयाजी यतीमों के लिए एक तरह से एजुकेशन करें। थोड़ा सा मैं दिखा दूँ, देखिए बच्चे लोग का ये बाउंड्री है, देखिए कितना सेफ़ है और अंदर लड़कियाँ जो रहती है। तो मैं एक तरह से दूर दूर से आ रहा हूँ बलथर से, एक तरह से मैं थक के चूर होता, लेकिन अब देखिए बच्ची लोग जा रही हैं, ये बच्ची अब इसका एडमिशन हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया। तो मैं इस तरह से कोशिश किया कि इंसानियत अगर ज़िंदा है तो एक तरह से यतीम बच्चों का काफ़ी हक होता है। अगर आप मालदार हैं, अगर आप किसी तरह का ताकत रखते हैं किसी चीज़ को करने में, तो यतीमों का ख्याल करना बहुत ज़रूरी है, यतीमों का दुआ लेना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ सत्याग्रह गर्ल्स हाई स्कूल जो बना है वहाँ पर बच्चों का भी पढ़ाई होता है, हिफ्ज़ का भी पढ़ाई होता है, डॉक्टर्स भी बनने के लिए खासा तैयारी भी करते हैं, कराया जाता है। ख़ासतौर पर रिजवान रेयाजी के एक तरह से उनकी एक सोच, एक थिंकिंग है कि मदरसा के बच्चे बच्चियाँ भी डॉक्टर बने। बहरहाल आप देखते रहिए JAMIA WORLD में हम तस्लीम बिहार के चंपारण जब्दी परसौनी गांव से।